पंजाब में नशा एक बड़ा सवाल है. जिसे लेकर पंजाब पुलिस काफी सतर्क है. पुलिस पंजाब में नशे को खत्म करने के लिए हमेशा चोकन्नी रहती है. इसी के चलते संग्रूर पुलिस ने तीन आरूपियों को काबू करने में सफ़लता हासल की है, जिनके पास स पुलिस ने एक किलो तीन सो ग्राम स्मैक बारामत की है जिसकी अंतराश्ट्रिय बाजार में कीमत एक करोड़ पंदरा लाख रुपए के करीब बताई जा रही है इस संबंध में और अधिक जानकारी देते हुए एक प्रेस वारता के दरान SSP संग्रूर इंदर वीर सिंग ने ठीटी उन्होंने बताया कि इन तीनों दोशियों में दो महिलाएं हैं जिनमें से एक भुरो कौर उम्र साथ साल है और तरन उम्र 22 साल है इनका तीसरा साथी बलबीर सिंग भी पुलिस हिरासत में है फिलाल पुलिस ने तीनों आरोपियों पर मामला दर्श कर आगे की जांच शुरू कर दी है ताकि ये पता चल सके कि वे इतनी बड़ी मात्रा में नशे का धंदा कैसे कर रहे थे और इनके तार कहां कह और किस के साथ जुड़े हुए हैं